Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बच्चे देखिए, यहाँ पर हम CLASS 6 SCIENCE की बात कर रहे हैं, जिसमें worksheet 1 है हमारे पास और डेट है 6/7/2021। तो आप फिगर 1 और 2 में क्या देख पा रहे हैं, पहला सवाल यही है। तो आपको कुछ वेजिटेबल्स और फ्रूट्स नज़र आ रहे हैं। Is it easy to find things from both the figures? क्या आसान था दोनों से? तो भाई दोनों से आसान नहीं था। एक तरफ हमें देख के लग रहा था कि काफ़ी आसान है ढूंढना, जबकि दूसरी तरफ देख के हमें लग रहा था कि आसान नहीं है। बोथ पूछा है इसलिए नो। तो आपसे पूछा जाएगा how is figure 1 different from figure 2। तो भाई फिगर 2 में क्या है कि एक तरीके की सारी चीज़ें एक साथ अरेंज की गई हैं या ग्रुप की गई हैं, जबकि यहाँ पे मिक्सचर है कि यहाँ पर ये वाली चीज़ है, ये वाली चीज़ यहाँ भी है, यहाँ भी है, ये मिक्स कर रखे हैं। तो फिगर 1 जो है बेटा फिगर 2 से कैसे डिफर करती है? In figure 2 things are more properly arranged. फिर आपसे पूछा गया किस केस में आसान है, इन केस 2, क्योंकि वहाँ पे ग्रुप थी चीज़ें। According to you what would be the reason of question 4, ऐसा क्यों पूछा गया? So that the reason of question 4, यहाँ से आपको आंसर शुरू करना चाहिए, is so that we realise importance of grouping things, arranging things, not grouping, correct word would be arranging, ताकि हमें आदत पड़ जाए कि चीज़ों को अच्छे से अरेंज करने का फ़ायदा होता है। अब आपको दो फिगर दिखाई गई हैं इसी के अंदर, जहाँ पर एक आपको ये टमाटो नज़र आ रहे हैं और कुछ रेड बॉल्स नज़र आ रही हैं, टमाटो एंड रेड बॉल्स। और आपको फ़र्क बताना है दोनों के बीच में कि भाई इसमें क्या तो सिमिलैरिटीज़ हैं और क्या इसमें क्या है बेटा दोनों में डिफरेंसेस हैं। तो भाई अगर हम सबसे पहले कलर देखें तो कलर तो ऑलमोस्ट देखने में ऐसा लगेगा पहली बार में कि भाई रेड ही है, तो सिमिलैरिटी क्या है, बोथ आर रेड। डिफरेंसेस क्या हैं, बॉल्स आर ब्राइट रेड, थोड़ी सी ज़्यादा रेड है, balls are more red, bracket में ब्राइट रेड। कैसी हैं बॉल्स? ब्राइट रेड हैं, ये एक फ़र्क नज़र आया हमें। फिर पूछा जाएगा कि शेप, तो बोथ आर राउंडेड हैं, बोथ आर क्या है, गोल गोल हैं, बॉल आर प्रॉपर राउंडेड, लेकिन ये देखो ये तो थोड़ा फैला सा लगता है और बॉल आर प्रॉपर राउंडेड, तो ये फ़र्क भी है।
राइट। फिर आपसे पूछा गया कि भाई साइज़ के बारे में क्या कहोगे, तो भाई कोई डिफरेंस नहीं है, both are of equal size. तो भाई बॉल्स क्या होंगी, आर ऑफ इक्वल साइज, सभी बॉल्स, जबकि टमाटो एक जैसे साइज के बराबर नहीं होते। एडिबल कौन है, तो टमाटो इज एडिबल, ये डिफरेंस है। तो अपने को क्या बात समझ में आई जब हमने ये बात करके देख ली इसमें कि भाई despite the similarity in shape and colour of the object, shape और कलर सेम था, तब भी, भी वो एक दूसरे से क्या कर सकते हैं, डिफर कर सकते हैं। ठीक बेटा, तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे लिख लेनी है कि भाई कलर जो है वो कैसा है या साइज जो है वो कैसा है, ये बातें हमें लिखनी है। जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया कि भाई साइज़ के अंदर हमने देखा कि बॉल सारी सेम साइज़ की होंगी, तो आप टमाटो में लिखोगे all tomatoes are not of same size, या एडिबल में आप लिखोगे tomato is not, tomatoes are edible but balls are not edible. तो सिमिलैरिटी डिफरेंसेस, ठीक है। Thank you so much for watching the video friends, please subscribe to our channel and keep supporting us.